Hello friends, welcome back to my channel and today we will discuss about web 2.0 tools for learning. देखिए Web 2.0 क्या है, है एक ये रिवोल्यूशनरी वे है जो क्रिएट करता है, कोलैबोरेट करता है, एडिट करता है और शेयरिंग करता है यूजर जनरेटेड कंटेंट, यानी कि जो हम कंटेंट जनरेट करते हैं उसको ऑनलाइन क्या करता है, हमारे द्वारा जनरेट किए गए कंटेंट को ऑनलाइन शेयर करता है। ये वेब पॉइंट टू जीरो नाम को देखते ही ऐसे लगता है पता नहीं वेब वेब तो जाना माना लगता है, टू पॉइंट जीरो क्या आ गया। देखिए ये Web 2.0 क्या है, जैसे हम वर्ल्ड वाइड वेब का यूज़ करते हैं, blogs यूज़ करते हैं, विकीज यूज़ करते हैं, हम वीडियोज़ को शेयर करते हैं, सोशल मीडिया जो वेबसाइट्स होती हैं लाइक Facebook है, माई स्पेस है, हम इन चीज़ों को यूज़ करते हैं, तो वही क्या है Web 2.0 टूल्स हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं जो Web 2.0 साइट्स होती हैं वो यूज़र को अलाउ करती है इंटरेक्ट करने के लिए, कोलैबोरेट करने के लिए सोशल मीडिया साइट्स के ऊपर, यानी कि यूज़र अपना कंटेंट जनरेट करके वर्चुअल कम्युनिटी के अंदर, वर्चुअल कम्युनिटी क्या होती है, एक ऐसी कम्युनिटी जिसको हम रियल लाइफ में देख नहीं सकते, बट वो क्या होती है उस टाइम पे एग्जिस्ट होती है, जिसे हम अपनी चैटिंग करते हैं या जिसे हम अपनी बातचीत करते हैं, अपना कंटेंट शेयर करते हैं। ये एक ऐसी चीज़ें होती है कि जिसके अंदर हम अपने कंटेंट को शेयर करते रहते हैं, लेकिन हम वहाँ पे क्या होते हैं कि एज ए वर्चुअल रूम बोल सकते हैं या वर्चुअल ह्यूमन के रूप में हम वहाँ पे अपना रोल प्ले करते हैं। अब हम देखते हैं एग्जाम्पल क्या है Web 2.0 का। देखिए जैसे हमने बताया है आपको social networking sites, social networking site है, जैसे आप Facebook का यूज़ करते हैं, whatsapp का यूज़ करते हैं, blogs का यूज़ करते हैं, विकीज़ है, Twitter है, तो ये सारी की सारी क्या है आपकी Web 2.0 टूल्स हैं। तो ये कलेक्टिव टर्म है एप्लीकेशंस की, यानी कि जिन एप्लीकेशंस को हम internet की हेल्प से चलाते हैं, यानी कि internet का यूज जिनके अंदर होता है और जिसके अंदर लोग अपने आइडियाज़ को, अपने कंटेंट को, अपनी ऑडियो को, वीडियो को या दूसरों के द्वारा डाले गए ऑडियो वीडियोज़ को शेयर करते हैं। जैसे वर्ल्ड वाइड वेब है, Blog है, विकीज़ है, वीडियो शेयरिंग है, सोशल मीडिया वेबसाइट्स है। तो ये सारी की सारी चीज़ें किस कैटेगरी में आती है, Web 2.0 की कैटेगरी के अंदर आती है। ये Web 2.0 जो टूल्स होते हैं ये इंटरेक्टिव शेयरिंग टूल्स होते हैं, जिसके अंदर हम अपना पार्टिसिपेटरी कोलैबोरेशन करते हैं। ठीक है, हम एक सिंपल कंटेंट की डिलीवरी ही नहीं करते बल्कि हम अपने आइडियाज़ को भी एक्सचेंज करते हैं। देखिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या होती है, सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। चैट, social networking साइट और ब्लॉग्स की, इनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है because we are learning here web 2.0 tool. जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है इसको एक प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म माना गया है कि इसके अंदर जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो अपने वर्क की जो डिटेल होती है, उनका जो काम होता है या प्रेजेंटेशंस होती है, उनको शेयर करते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एक डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है और ये जो इंटरेक्शन होता है टू और मोर पार्टीज के बीच में होता है। ये टू और मोर पार्टीज के बीच में जब इंटरेक्शन होता है तो इसके लिए हमें internet के कनेक्शन की ज़रूरत होती है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि internet के बिना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग नहीं हो सकती।
लेकिन आजकल क्या है, हम अपने दूर बैठी फैमिली से भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू बात कर लेते हैं, यानी कि जिसके अंदर हम अप दूसरे की बात सुनने के साथ साथ हम उसका फेस भी दे सकते हैं, साथ ही साथ उसकी जो मूवमेंट होती है वो क्या कर रहा है, कहाँ पे बैठा है, उसके आसपास का इन्वायरमेंट कैसा है, ये सारी की सारी चीज़ें हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के अंदर देख सकते हैं। यानी कि दूर बैठे जो लाइव एक्सपीरियंस होता है उसको क्या कहते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कहते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है, दो पार्टी कम्युनिकेट करती हैं वीडियो के थ्रू एंड ऑडियो के थ्रू, यानी कि वो अपनी वीडियो और ऑडियो दोनों के दोनों क्या है शेयर करती हैं और internet कनेक्शन की जैसा कि हमने अभी बताया था आपको ज़रूरत पड़ती है। इसके अंदर क्या होता है, पार्टी इनिशिएट करती है, कंडक्ट करती है अपनी लाइव कॉन्फ्रेंसेस और रिमोट मीटिंग, यानी कि दूर बैठे लोगों से जब हमें बात करनी होती है तो हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का यूज करते हैं। तो इसके अंदर हम ऑडियो, वीडियो और टेक्स्ट को ट्रांसमिट कर सकते हैं। अब सेकंड वन हम बात करते हैं चैट की। चैट क्या होता है, एक डिस्कशन होता है, यानी कि हम जब किसी से इनबॉक्स के अंदर या कहीं डिस्कशन फॉर्म के अंदर बात करते हैं, यानी कि चैट होती है लाइक टेक्स्ट की तरह होती है, हम अपने आइडियाज़ को टेक्स्ट के थ्रू दूसरों को उसके साथ कम्युनिकेट करते हैं। तो ये भी क्या होती है, एक वेबसाइट के ऊपर या ऑनलाइन क्लासरूम के अंदर एक डिस्कशन होता है जिसको आप चैट बोलते हैं। चैटिंग के अंदर जैसा कि अभी बताया गया है कि हम टेक्स्ट, वीडियो और ऑडियो फाइल्स को शेयर करते हैं। चैटिंग एक टेक्सचुअल कन्वर्जन होती है टू और मोर मेंबर्स के बीच में internet के ऊपर, यानी कि जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है वो भी internet की हेल्प से होती है और चैट भी क्या है internet की हेल्प से होती है। बट इनके अंदर डिफरेंस क्या है, इनके अंदर डिफरेंस ये है कि जो चैटिंग होती है वो अनप्रोफेशनल होती है और जो ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है ये क्या होती है, प्रोफेशनल होती है। तो जैसे हम चैट करते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव के साथ, नाइबर के साथ और कॉलेजियस के साथ। अब हम बात करते हैं सोशल नेटवर्किंग साइट की। आप में से काफ़ी सारे जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो यूज़ करते होंगे Facebook का, Twitter का। तो ये क्या है, ये एस एन एस है, यानी कि social networking sites है। तो इन्हीं को सोशल मीडिया भी कहते हैं। जो social networking sites होती है जहाँ पे हम यूज़र्स के साथ या अपने फैमिली या फ्रेंड्स या क्लासमेट्स या दूसरे जो कस्टमर या क्लाइंट होते हैं उनके साथ हम अपने आइडियाज़ को एक्सचेंज करते हैं, तो वो क्या होती है, social networking sites होती है। जो सोशल नेटवर्किंग जो होती है वो एक वेबसाइट ही होती है जो यूज़र को अनेबल करती है कि हम वहाँ पे अपनी पब्लिक प्रोफाइल बना सकते हैं। प्रोफाइल यानी कि हम वहाँ पे अपनी पिक्चर अपलोड करते हैं, अपने बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं कि हमारा नाम क्या है, हम कहाँ से बिलोंग करते हैं, एज क्या है, जेंडर क्या है, तो इस टाइप की चीज़ें जो है उसके अंदर डाली जाती हैं। और इसके अंदर हम जो है दूसरे जो वहाँ पे लोग अवेलेबल होते हैं जिन्होंने अपनी प्रोफाइल बना रखी होती है उनके साथ रिलेशनशिप बनाते हैं, यानी कि फ्रेंडशिप करते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है, हम उनके साथ चैटिंग करना या डिस्कशन करना, अपने आइडियाज़ को, अपने फ़ोटोज़ को, अपने स्टोरीज़ को शेयर करना शुरू कर देते हैं। और दूसरों की जो प्रोफाइल होती है हम उनको उनके नाम के द्वारा एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, सोशल मीडिया का एक एग्जाम्पल है। जो Social networking साइट है या सर्विसेज हैं वो डाइवर्स और इनकॉर्पोरेट करती है न्यू इन्फॉर्मेशन को एंड कम्युनिकेशन टूल को। जैसे मोबाइल कनेक्टिविटी होती है, ये यूजर को क्या अलाउ करती है मोबाइल कनेक्टिविटी? यूजर अपनी आइडियाज को शेयर करता है, पिक्चर शेयर करता है, पोस्ट है, फोटोज हैं, वीडियो है, एक्टिविटी है, कोई इवेंट है, जिसके अंदर पीपल इंटरेस्ट रखता है वही चीज़ें वो नेटवर्क के ऊपर शेयर करता है। तो ये क्या है, social networking सर्विस क्या है, type of web 2.0 internet based application है। यानी कि आप जब सोशल मीडिया के ऊपर बातचीत करते हैं तो वो भी क्या है, internet के थ्रू ही पॉसिबल है। अब हम बात करेंगे blogs। Blogs क्या होते हैं, इसको web logs भी कहते हैं कि ये वेब लॉग की शॉर्ट फॉर्म है blogs। Blogs क्या होता है, ये एक बेसिकली वेब पेज होता है जिसके अंदर लोग जो है अपनी इंफॉर्मेशन या अपने जो कंटेंट होता है वो डालते हैं। आजकल जो ऑथर्स हैं हमारे या जो भी ज़्यादा किसी भी चीज़ के ज्ञाता होते हैं, जिनको अच्छी नॉलेज होती है, तो उन्होंने अपने blogs बना रखे हैं। कोई जो यूट्यूबर हैं उन्होंने अपने क्या है अकाउंट बना रखे हैं, या जो अकेडमी के जो कोई कोचिंग सेंटर है, कोचिंग सेंटर चलाते हैं तो वो भी अपना Blog लिखते हैं और उस Blog के अंदर वो अपडेटेड नॉलेज देते हैं, करंट नॉलेज वो अपनी देते रहते हैं। तो ये क्या होता है, जो Blog होता है वो टाइपिकली क्या है, अपडेटेड होता है, ठीक है। और डेली लोग Blog जो है लिखते हैं, कोई कोई जो है Blog को कई दिन बाद भी लिख लेता है, ठीक है। तो ये जो Blog होते हैं वो किसी भी अथर की पर्सनैलिटी को शो करते हैं कि उसके जो आइडियाज हैं वो किस तरह के, वो किस तरह का व्यक्ति है। Blog की जो सर्विस होती है वो आजकल काफी सारे लोग यूज करते हैं और जो Blog को जो यूज करने वाला होता है उसको कहते हैं ब्लॉगर। तो देखिए वो ब्लॉगर जो होता है इंस्टेंट मैसेजिंग का, ईमेल का और Twitter वगैरह का भी यूज करता है अपने blogs को अपडेट करने के लिए और लोगों तक शेयर करने के लिए। Blog के ऊपर जो पोस्ट डाली जाती है उनको माइक्रो पोस्ट कहते हैं। और ये जिस सर्विस का यूज करते हैं, यानी कि जो ये व्यक्ति काम करता है, इन पोस्ट को डालता है और अपडेट करता है, तो उसको कहते हैं microblogging. कई बार ये चीजें पूछ ली जाती हैं कि माइक्रो जो पोस्ट होती है वो क्या होती है और microblogging क्या होती है। Social networking साइट जैसे Facebook है, microblogging फीचर है, ठीक है। ये क्या करती है, microblogging फीचर रखती है अपनी प्रोफाइल के अंदर। तो ये चीज़ भी आपके लिए एक नई है कि आजकल जो Facebook होती है उसके अंदर भी microblogging का फीचर अवेलेबल है। अब हम बात करते हैं लिंक्डइन की। लिंक्डइन भी क्या है, बिल्कुल Facebook की तरह ही है। यहाँ पर भी लोग क्या है अपनी प्रोफाइल क्रिएट करते हैं और दूसरे लोगों से अपने कनेक्शन एस्टेब्लिश करते हैं, यानी कि दूसरे लोगों से अपनी फ्रेंडशिप है या फिर जो भी है वो अपनी बातें शेयर करते हैं। और लिंक्डइन क्या है, एक बिजनेस कम्युनिटी के लिए डेवलप किया गया है। इसको बिजनेस कम्युनिटी कह सकते हैं या आप प्रोफेशनल्स कहते कह सकते हैं, उनके लिए डेवलप किया गया। लेकिन आजकल लोग भी जो है लिंक्डइन के ऊपर अपना अकाउंट बनाने लगे हैं। जो नॉर्मल लोग होते हैं वो भी लिंक्डइन के ऊपर अपना अकाउंट रखते हैं। तो अब उसके बाद देखते हैं Google प्लस क्या होता है। Google प्लस एक Google की ही सर्विस है जिसको Google खुद ऑपरेट करता है। तो इसके अंदर क्या है, वो काफ़ी सारी अमेजिंग चीज़ें जो है वो क्रिएट करता रहता है और लोग उनको सर्च कर सकते हैं अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, कम्युनिटीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं जो उनके अराउंड होती है, जो उनके आसपास होती है।
कोई भी टॉपिक होता है, कोई भी जो चीज़ होती है, इनकी जिसको वो देखना पसंद करते हैं, जिससे वो कनेक्ट होना पसंद करते हैं, उन चीज़ों को Google प्लस से कलेक्ट कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं और दूसरे लोगों के साथ क्या है इसको शेयर कर सकते हैं। तो वहाँ पे Google प्लस के ऊपर क्या होता है, काफ़ी अमेजिंग कंटेंट वहाँ पे होता है। अब हम बात करते हैं माई स्पेस के बारे में। माई स्पेस क्या है, एक लार्जेस्ट social networking साइट है, जैसे हमारी Facebook है, तो इसको भी Facebook के द्वारा ओवरटेकन किया। देखिए फ्रेंड्स, आपकी नॉलेज के लिए हम आपको बता देते हैं कि जो हमारी whatsapp है, whatsapp जिसके अंदर हम अपने जो आसपास के जो जानकार होते हैं उनके साथ हम चैटिंग करते हैं या फोटो वगैरह भेजते हैं, तो उसको भी Facebook के द्वारा ओवरटेकन किया गया है। तो माई स्पेस भी जो है Facebook के द्वारा ओवरटेकन की गई है। माई स्पेस क्या है, इसके अंदर भी आप इंटरेक्टिव और यूजर सबमिटेड जो चीज़ें होती है वो नेटवर्क के ऊपर आपको दिखाई देती है। जब आपने माई स्पेस के ऊपर अपनी प्रोफाइल बना ली है तो आपके काफ़ी सारे फ्रेंड बन जाते हैं। आपकी जो पर्सनल प्रोफाइल्स होती हैं, blogs होते हैं, ग्रुप होते हैं, फोटो है, म्यूजिक है, इनके जो आप अदर social networking साइट के ऊपर करते हैं तो वो काम इसके माई स्पेस के ऊपर भी आप कर सकते हैं और ये आप लोगों से शेयर कर सकते हैं। तो उसके बाद बात आती है Twitter की। Twitter जैसे कि रियल टाइम इंफॉर्मेशन नेटवर्क है। आपने कभी-कभी सुना होगा किसी सेलिब्रिटी ने ट्वीट किया है, किसी पॉलिटिशियन ने ट्वीट किया, किसी क्रिकेटर ने ट्वीट किया है, तो वो क्या है, वो Twitter पे करते हैं। ये Twitter भी क्या होता है, एक अकाउंट बनाने की एक साइट होती है जिसके ऊपर लोग कनेक्ट होते हैं और अपनी रियल टाइम इन्फॉर्मेशन जो है लोगों को दे सकते हैं, अपने आइडियाज़ को वहाँ पे शेयर कर सकते हैं। वहाँ पे Twitter पे आपको मिलेंगी लेटेस्ट स्टोरी, आइडियाज़, ओपिनियन और न्यूज़, ठीक है, जो आपके इंटरेस्ट की होती है आप उनको फाइंड आउट कर लेते हैं। अब बात आती है YouTube की। देखिए YouTube को आजकल कौन नहीं जानता, YouTube एक बहुत ही फेमस प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे बिलियंस ऑफ पीपल हैं, यहाँ पे बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल होता है। जिस तरह का कंटेंट आप देखना चाहते हैं उस तरह का कंटेंट आपको यहाँ पे मिल जाता है। अगर आप एजुकेशन फील्ड से रिलेटेड है तो आपको एजुकेशन का काफ़ी सारा कंटेंट यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप चाइल्ड हैं, आपको बच्चों वाले गेम्स चाहिए, बच्चों वाली पोएम चाहिए, तो ये चीज़ें भी आपको मिल जाएंगी। अगर आप म्यूजिक सुनने का शौक रखते हैं तो YouTube आपको म्यूजिक भी अवेलेबल करवाता है। साथ ही साथ जैसे कोई भी न्यू मूवी आती है, कोई भी न्यू न्यूज़ आती है, आजकल तो जो न्यूज़ चैनल्स हैं उनके भी अपने YouTube अकाउंट है और लाइव न्यूज़ वो वहाँ पे देते हैं। तो इस तरह से YouTube भी क्या है, Web 2.0 टूल का एक एग्जाम्पल है। Thanks for watching friends, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक शेयर करना और वीडियो को लाइक करना।